चैप्टर स्टार्ट होता है जहां कोड कंफ्यूज है boruto के नए रासेंगान उजुहिको के बारे में सुनकर। boruto के चारों तरफ चक्रा रोटेट हो रहा है। ये देखकर कोड सोच रहा है कि क्या boruto वैनिशिंग रासेंगान का यूज करने वाला है, बट वैनिशिंग रासेंगान एक ऐसा इनविजिबल टेक्निक है जो डिस्टेंस से अटैक करता है। इतनी बेवकूफ़ी के साथ अटैक क्यों ही करेगा boruto. तभी कोड अपने क्लॉमक्स का यूज करके boruto के पीछे टेलीपोर्ट होता है एंड उस पर अटैक करता है, बट boruto कोड को अटैक करता हुआ देख लेता है एंड boruto काउंटर अटैक करता है कोड पे अपने उजुहिको रासेंगान से, बट कोड boruto का हाथ पकड़ लेता है एंड अपने क्लॉमक्स की हेल्प से वापस से boruto पे अटैक करता है, जिससे boruto अपनी शॉट से रोकता है। एंड कोड को लगता है कि उसने boruto के नए रासेंगान को न्यूट्रलाइज कर दिया है। एंड कोड boruto को बोलता है तुम्हें अपनी इस टेक्निक पे कुछ ज्यादा ही कॉन्फिडेंस था, अगर तुम्हारी ये टेक्निक ओपोनेंट को हिट ही नहीं कर सकती तो ये बेकार है। बट तभी boruto बोलता है कि मैंने तुम्हें पहले ही कहा था तुम्हें मारना बहुत आसान है, इस टेक्निक ने अपना आधा काम ऑलरेडी कर दिया है। तभी हम देखते हैं Boruto chakra is clinging over Code's body, जिसे देखकर कोड शॉक हो गया एंड boruto से पूछता है कि क्या है ये boruto. एंड boruto कोड को बोलता है कि मैं तुम्हें लास्ट चांस दे रहा हूँ, मुझे टेन टेल्स के पास ले चलो, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो मैं तुम्हें अभी खत्म कर दूंगा। एंड तभी कोड बोलता है तुम मुझे हंसाने की कोशिश कर रहे हो boruto, अगर तुम मुझे मार सकते हो तो मार के दिखाओ। कोड boruto पे अटैक करता है बट कोड का एक भी अटैक boruto को नहीं लग रहा है। एंड कोड boruto को बोलता है कि मूवमेंट करना बंद करो। एंड फिर कोड सोचने लगता है ये कैसी मूवमेंट है, boruto मेरे अटैक को डॉज नहीं कर रहा है, ये किसी गेंजित्सु या क्लोनिंग का यूज भी नहीं कर रहा है। कोड सोच रहा ही होता है तभी boruto कोड पे उजुहिको रासेंगान से अटैक करता है, जिसके इम्पैक्ट से कोड दूर जा गिरता है। तभी पैनल शिफ्ट होता है आइडा एंड डायमंड पे। आइडा बोलती है कि ये एकदम सिंपल टेक्निक है, ये बाकी सब रासेंगान से सिमिलर है। बट डायमंड बोलता है boruto के अटैक के बाद ये ग्राउंड सेक कर रहा है, नहीं ग्राउंड नहीं बल्कि boruto का ये रासेंगान प्लानेट के रोटेशन को यूज कर रहा है। तभी आइडा कंफ्यूजन में बोलती है planet rotation and panel shift होता है boruto एंड कोड पे, जहां boruto कोड को बोलता है कि मैं सरप्राइज्ड हूँ कि तुम मेरे अटैक के बाद भी खड़े हो पा रहे हो। तभी हम देखते हैं कोड को सारी चीजें रोटेट होते हुए दिख रही हैं, जिसे देख कोड शॉक है कि ये सब क्या हो रहा है। एंड कोड रोटेशन की वजह से जमीन पे गिर जाता है। एंड boruto से पूछता है कि तुमने क्या किया है मेरे साथ। एंड boruto कोड को बोलता है कि ऐसा सोचो कि जिस प्लानेट को तुम डिस्ट्रॉय करना चाहते हो ये उस प्लानेट ने तुम पे अटैक किया है। तभी कोड बोलता है कि तुमने प्लानेट बोला एंड boruto समझाता है कि उजुहिको का मतलब क्या है। उजुहिको का मतलब है चक्रा ऑफ प्लानेट, एक रासेंगान जिसने प्लानेट के रोटेशन को अब्जॉर्ब किया है। एंड boruto कोड को बोलता है कि उजुहिको रासेंगान के अटैक का असर तुम्हारी बॉडी से कभी डिसअपियर नहीं होगा, जस्ट लाइक प्लानेट कभी अपना रोटेशन बंद नहीं करता। एंड boruto कोड को बोलता है कि ये डैमेज तुम्हारी बॉडी में सेमी परमानेंटली रहेगा एंड इससे पहले कि प्लानेट अपना रोटेशन बंद करे तुम मारे जाओगे। एंड हम देखते हैं कि कोड उजुहिको रासेंगान के इम्पैक्ट की वजह से खड़ा ही नहीं हो पा रहा है। एंड boruto कोड को बोलता है कि मैं इसके इम्पैक्ट को रिलीज कर सकता हूँ, तुम सोच लो तुम्हें मरना है या फिर टेन टेल्स की लोकेशन बताना है, मुझे पता है तुम एक इडियट हो बट फिर भी सोच समझ के डिसीजन लेना। तभी boruto पे कावाकी अटैक कर देता है एंड boruto अटैक को डॉज करता है। कावाकी के साथ इनो, चोजो, शिकाडाई एंड हिमावारी भी होती है। हिमावारी boruto को बुलाती है एंड तभी शिकाडाई boruto को पूछता है कि तुम कोनोहा में क्यों आए हो और तुम कोड से क्या बात कर रहे हो। एंड boruto बोलता है कि मैं कोड से बात कर रहा हूँ Stop interfering please. दूसरी तरफ कोड अपने क्लॉमार्क का यूज कर रहा है एंड तभी शिकामारू होकागे ऑफिस से कावाकी से सिचुएशन पूछता है एंड कावाकी शिकामारू को बोलता है कि मुझे कुछ आइडिया नहीं है बट कोड एग्जॉस्टेड लग रहा है एंड मैंने सारे क्लॉ ग्राइम्स को खत्म कर दिया है ताकि कोड रिट्रीट ना कर पाए, हम कोड को इसी वक्त मार सकते हैं। एंड शिकामारू बोलता है कि ये अपॉर्चुनिटी फिर से नहीं मिलेगी, कोड को मार दो। तभी boruto कावाकी को बोलता है कि कोड से दूर हटो कावाकी, उसे प्रोवोक मत करो। एंड तभी कावाकी बोलता है कि तुम होते कौन हो मुझे ऑर्डर देने वाले, क्योंकि तुम कोनोहा में हो, मैं समझता हूँ तुम मरने के लिए तैयार हो। तभी कोड क्लॉ ग्राइम्स को समन करता है जो कावाकी पे अटैक करते हैं एंड कोड क्लॉ ग्राइम्स की हेल्प से बचकर भाग जाता है। शिकाडाई शिकामारू को बताता है कि कोड ने क्लॉ ग्राइम्स का यूज किया है बच के भागने के लिए एंड शिकामारू बोलता है कि जल्दी से सारे क्लॉ ग्राइम्स को खत्म करो। एंड कावाकी शिकाडाई इनो एंड चोजो को बोलता है कि तुम लोग क्लॉ ग्राइम्स पे ध्यान दो, मेरा boruto के साथ पुराना हिसाब है। तभी पैनल शिफ्ट होता है sarada पे, जहां हम देखते हैं कि सोएगी ट्री में ट्रांसफॉर्म हो रहा है एंड sarada बताती है कि ये टेंटेल्स की तरह है जो ओत्सुत्सुकी को खाकर गॉड ट्री में ट्रांसफॉर्म होता है, इसकी इंस्टिंक्ट है लोगों को खाना। एंड तभी दूसरा जोनिन बोलता है इसका मतलब ये एक फेल्ड गॉड ट्री है। तभी sarada बोलती है कि मुझे नहीं पता बट सोएगी सान अभी जिंदा है। एंड सीन शिफ्ट होता है कावाकी एंड boruto पे, जहाँ कावाकी boruto को बोलता है तीन साल हो गए और ये लुक, क्या तुम उचिहा के अडॉप्टेड चाइल्ड बन चुके हो। एंड boruto कावाकी को बोलता है तुम्हारी शार्प टंग अभी भी नहीं बदली, मुझे रिलीफ फील हो रहा है ये देखकर कि हिमावारी ठीक लग रही है। एंड कावाकी boruto को बोलता है कि तुम कोनोहा में क्या करने आए हो, अगर तुमने मरने के लिए कोनोहा को चुना है तो मैं तुम्हारी विश पूरी कर देता हूँ। तभी boruto बोलता है कि कोनोहा में मरना अच्छी बात है बट आज नहीं। तभी boruto कावाकी को बोलता है कि मेरे रास्ते से हटो कावाकी। एंड कावाकी बोलता है कि तुम मेरे रास्ते में खड़े हो boruto. तभी हम देखते हैं कि boruto के कपड़े के अंदर एक टोड है जो boruto को बोल रहा है कि हम स्नीकिंग में सक्सेसफुल हो गए हैं, कोड अपने बेस पे पहुंच गया है। एंड सीन शिफ्ट होता है कोड पे एंड boruto पूछता है टेन टेल्स का क्या, वो कहाँ है। एंड टोड बोलता है अभी नहीं रुको। तभी टोड boruto को बताता है कि टेन टेल्स की लोकेशन मिल गई है। boruto two blue vortex का chapter 3 यही खत्म होता है। अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी तो लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो।